साधुओं के पावन प्रसंग, भाग उनचालीस। स्वामी बोधात्मानन्द जी के संबंध में लेखक स्वामी चेतनानन्द। 1966 ईस्वी में ब्रह्मचर्य और उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में संन्यास के समय भव महाराज हमारे आचार्य थे। ब्रह्मचर्य और संन्यास मंत्रों को बहुत अच्छी तरह से समझाते थे। तदुपरांत होम के समय भी वे मंत्रों की आवृत्ति करवाते थे। उस समय उनका चेहरा आंख भाव विभोर रहता था। 1965 ईस्वी में समावर्तन समारोह के समय भव महाराज ने मुझे स्वामी वीरेश्वरानंद जी तथा स्वामी यतीश्वरानंद जी को निमंत्रण करने के लिए भेजा। वे दोनों आए थे तथा उन्होंने साधु जीवन के संबंध में बहुत सुंदर उपदेश दिया था। 1966 ईस्वी में समावर्तन के समय भव महाराज ने कहा था, विद्या चतुष्पाद, विद्या एक चौथाई आचार्य से प्राप्त होती है, एक चौथाई विद्यार्थी से प्राप्त होती है, एक चौथाई सहपाठी से प्राप्त होती है और एक चौथाई समयानुसार प्राप्त होती है। इसलिए मुझसे एक चौथाई से अधिक की आशा मत करो। हमारे समय प्रशिक्षण केंद्र में संध्या समय थोड़ी सी चाय को छोड़कर और कुछ नहीं मिलता था। संध्या समय बहुत जोरों की भूख लगती थी, केवल पानी पीता था। तदुपरांत 1966 ईस्वी के मार्च में उल्टी होने लगी। सभी ने सोचा कि मुझे अल्सर हुआ है। एक दिन देखा कि भव महाराज मेरे लिए कई थीन अरारोट बिस्कुट लेकर मुझे देखने आए, जिससे मुझे कुछ खाने को प्राप्त हो। मैं वह दिन कभी भी नहीं भूलूंगा। परवर्ती काल में मैंने एक दिन हॉलीवुड में मेरे प्रशिक्षण केंद्र के अनुभव के विषय में व्याख्यान दिया। खाद्य अभाव की बातें सुनकर एक अमेरिकन महिला ने बारह हजार डॉलर दिया। मैं वह प्रभु महाराज को प्रशिक्षण केंद्र के ब्रह्मचारियों के लिए संध्या समय टिफिन हेतु भेजा। उन्होंने मुझे पत्र लिखा, तुम उसके लिए कुछ चिंता मत करो, अभी ब्रह्मचारियों के लिए संध्या समय मूरी, बिस्कुट इत्यादि देने की व्यवस्था की गई है। उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में दुर्गा पूजा छुट्टी के समय भव महाराज दस पंद्रह दिन के लिए पुरुलिया में विश्राम हेतु गए थे। मैं भी सात दिन के लिए अद्वैत आश्रम से वहां पर घूमने हेतु गया था। महाराज के साथ साथ घूमता था और प्रतिदिन रात्रि प्रसाद के उपरांत विविध प्रसंग पर चर्चा होती थी। एक दिन उन्होंने गिरीश घोष के संबंध में बताया, जो उन्होंने पुरी में कुमुद बंधु सेन से सुना था। गिरीश बाबू शराब पीकर मित्रों के साथ दोपहर में दक्षिणेश्वर जाते हैं और ठाकुर ने द्वार खोलकर उन लोगों के साथ हरि बोल हरि बोल कहकर नृत्य किया था। और एक दिन शराब पीकर गिरीश बाबू रात्रि में वैश्या में के घर में रहने के लिए गए।
किंतु अत्यधिक कष्ट पाकर घर वापस आ गए। उसके दूसरे दिन दक्षिणेश्वर जाकर ठाकुर को सब बताया। ठाकुर ने कहा, वह और नहीं होगा, वह और नहीं होगा। यह अधिकार पत्र आम मुख्तारनामा का महात्म्य है। विजयादशमी के संध्या समय स्वामी चंद्रानंद जी तथा हमने भव महाराज से दुर्गा पूजा के संबंध में कुछ बोलने के लिए अनुरोध किया। उन्होंने प्रायः एक घंटा तक दुर्गा महात्म्य के ऊपर बोला। मैंने दैनंदिनी में कुछ लिखकर रखा था। यहाँ पर मैं भव महाराज का लिखा श्री श्री दुर्गा पूजा लेख उद्बोधन के चौवनवें वर्ष के नौवें अंक से उद्धृत कर रहा हूँ। अभी हम मूर्ति पूजा के संबंध में चर्चा करेंगे। कोई कोई पंडित कहते हैं, दक्ष कन्या सती बाद में शिव गृहिणी दुर्गा हुई थी, वह रूपक मात्र है। राजा दक्ष अत्यंत यज्ञ प्रिय थे। यज्ञवेदी उनकी तनया स्वरूपा थी। परवर्ती काल में वेदी के भीतर की अग्नि सती के पति शिव के रूप में और वेदी के दसों ओर दुर्गा के दस हाथ के रूप में कल्पित हुआ है। प्रायः ये यज्ञ आदि करने के लिए एक और जहां अर्थ इत्यादि की आवश्यकता होती है, वहीं दूसरी ओर यज्ञ के संबंध में ज्ञान शक्ति की अत्यंत आवश्यकता होती है। फिर यज्ञ को अच्छी तरह से करने का ज्ञान तथा सभी विघ्नों को नाश करके सिद्धि लाभ करने की इच्छा होनी चाहिए। ये सभी भाव ही लक्ष्मी, सरस्वती, कार्तिक तथा गणेश का रूप धारण किए हुए हैं। हिंसा का प्रतीक सिंह तथा पाप का प्रतीक असुर, इनको जय करके ही यज्ञ में प्रवृत्त होना होता है, इसलिए उनके ऊपर देवी का स्थान है। भक्तों की दृष्टि किंतु अन्य प्रकार की होती है। उसकी दृष्टि में देवी का यह रूप जड़ वस्तु नहीं, कल्पना की वस्तु भी नहीं है। जगत की मूलभूत शक्ति, जिसको साधारण दृष्टि से जड़ कहकर विवेचित किया जाता है, चैतन्य के सहयोग से वह नित्य चैतन्यमयी है। उस स्वरूप चैतन्य को त्याग करके वह शक्ति कभी भी अवस्थान नहीं करती। वही ब्रह्ममयी माँ स्वरूप में निर्गुण होने पर भी भक्तों के निकट सगुण साकार होती हैं। निर्विकार होने पर भी भक्त वत्सला है। भक्तों की हार्दिक पूजा वे ग्रहण करती हैं। जिस भक्त के हृदय में जगत जननी का आविर्भाव होता है, उसको ऐश्वर्य, ज्ञान, शक्ति, सिद्धि किसी भी वस्तु का अभाव नहीं रहता है। वे सब माँ की नित्य संगी हैं। माँ के आविर्भाव से भक्त के समस्त रिपु वशीभूत हो जाते हैं। मृण्मयी प्रतिमा का अवलंबन करके भक्त चिन्मयी माँ की पूजा करके धन्य होता है। स्नान, पूजा, बलिदान तथा होम, ये चार ही पूजा के प्रधान अंग होते हैं।
किंतु इसके पूर्व देवी का बोधन आवश्यक होता है। शिव प्रिया शिवानी का शिव प्रिय बिल्व वृक्ष के नीचे अवस्थान होता है। इसलिए भक्त पूजक वहां जाकर अपनी जननी को व्याकुल होकर आवाहन करता है। साधक की दृष्टि में मेरुदंड के मध्य में स्थित सुषुम्ना ही बिल्व वृक्ष है। उसके नीचे स्थान में अनंत शक्ति रूपनी मां प्रसुप्त हैं। एकाग्र ध्यान से ही उनका उद्बोधन होता है। अनेक नद, नदी, झरना और सागर का जल तथा अनेक स्थानों से विविध प्रकार के द्रव्य के सहयोग से देवी के स्नान की व्यवस्था होती है। देवी नित्य सुधा है। सभी स्थान, सभी जल उनके सामने शुद्ध होता है। भक्त पूजक इन सब द्रव्यों से देवी को स्नान कराकर तृप्ति का बोध करता है। स्वयं के अशुद्ध भाव को दूर दूर करता है। अन्य दिनों में पूजा होने पर भी आश्विन शुक्ला सप्तमी, अष्टमी एवं नवमी तिथि के दिन ही देवी की विशेष पूजा होती है। मृणमयी मूर्ति को नदी तीर या जलाशय के सन्निकट ले जाकर यथाविधि स्नान करना संभव नहीं होता है। इसलिए नौ पत्रिका रूपनी देवी को वहां ले जाकर स्नान कराया जाता है तथा पूजा स्थल में ही दर्पण में देवी को महास्नान कराया जाता है। भक्त को जितना प्रिय वस्तु, भोज, वस्त्र, अलंकार है, वह सब मां के चरणों में निवेदित करता है। महाअष्टमी के दिन में अनेक शक्ति समन्विता देवी की विविध उपचार से पूजा की जाती है। अष्टमी और नवमी के संधि क्षण में घोर प्रलयकारी चामुंडा रूपनी देवी की पूजा का विधान है, क्योंकि मां केवल सृष्टि स्थिति कारणी तो नहीं है, वे तो प्रलय कारणी है। सौम्य सौम्य तरा फिर घोर रावा महारौद्री भी हैं। इस प्रकार सभी द्रव्य देकर पूजा करने पर भी उन अनंत शक्तिमयी मां की पूजा पूर्ण नहीं हुई। देवी रुधिर प्रिया है, वे चाहती हैं बलिदान। उनको पाने के लिए भक्त समस्त शक्ति का प्रयोग करता है, संपूर्ण तन मन का अंत में समर्पण करता है, यहाँ तक कि स्वयं की भी आहुति देता है। तभी बलिदान होम पूर्ण होता है, देवी प्रसन्न होती हैं। उसके बाद ही विजया विजयोल्लास होता है। पितृपक्ष में पितृतर्पण करके शुद्धचित साधक के मन में जो महालया महताम बुद्धादीनाम लयो अश्याम अनुसंधान आरंभ हुआ था, पितृलोकादि जिनके आंशिक प्रकाश हैं, आज अंत में अपना सब कुछ बलिदान देकर उस सर्वाधार रूपनी महालया को अंतर में पूर्ण रूप में पाकर विजयोल्लास मनाता है। पशु प्रभृति का वह बलिदान एवं सिद्धि उस परम सिद्धि का अनुकल्प है। कारण सलील से माँ की मूर्ति का ग्रहण होता है, इसलिए आज पूजा के अंत में भक्तगण उस मूर्ति को जल में विसर्जन करते हैं। उस जल में माँ का स्थूल शरीर मिल गया, वैसा सोचकर परम पवित्र ज्ञान से उस जल को सभी के शरीर पर छिड़काव करते हैं। सभी को माँ की संतान जानकर प्रेम आलिंगन करते हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में मैं हॉलीवुड गया। यदि मुझे शास्त्र या संस्कृत व्याकरण संबंधी कोई प्रश्न रहता तो मैं भव महाराज से पूछता था। वे तत्क्षण उत्तर देते थे। हॉलीवुड में सन्यासिनियों के ब्रह्मचर्य संन्यास के समय स्वामी प्रभवानंद जी की पुस्तक में कई पाठांतरण देखा। तत्पश्चात मैंने भव महाराज को Belur Math के ब्रह्मचर्य संन्यास मंत्रों की कॉपी करके हमें भेजने के लिए लिखा। उन्होंने वह भेजा था। मैंने उसको जेरोक्स करके अमेरिका के सभी सन्यासियों को दे दिया। Belur Math से 11 अप्रैल 1972 ईस्वी को भव महाराज ने मुझे पत्र लिखा था। मैं नहीं माँ, यह बात तुमने अपने पूर्व के एक पत्र में लिखा था। क्या आनंद का विषय है। इस छोटे मैं को जितना कम किया जाएगा उतना ही उनका मैं अर्थात माँ कार्य करेंगी। वे ही करते हैं। भ्रामयन सर्वभूतानि यंत्रारूढ़ानि मायया। गीता अठारहवां अध्याय इकसठवां श्लोक। दूसरा, अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता हम इति मन्यते। गीता तीसरा अध्याय सत्ताईसवां श्लोक। उस कच्चा मैं को मारकर फेंकने से पक्का मैं, दास मैं, यंत्र मैं, इस भाव को ले आने से क्या ही आनंद है। यह दास मैं ही पक्का मैं है, दुर्बल असहाय नहीं है। ईश्वर की शक्ति से वह शक्तिशाली है। उनका कार्य करने के लिए विशेष शक्ति संपन्न पुंथीकार अक्षय कुमार सेन ने इसको अच्छी तरह दिखाया है। पक्का मैं दास मैं प्रभु है मेरे, कच्चा मैं मैं मद और अहंकार। बहुत सुंदर दास मैं का है चेहरा, रहता है मैं किंतु वह है जीवंत मरा। मरकर भी उसके तन में है बहुत बल, रोम रोम में बांधता है वह अचल अटल। पीता नदी का पानी अंजलि भर भर कर, या क्षणों में पार हुआ नदी उछल कर। भव महाराज के पत्रों से बहुत प्रेरणा मिलती थी। उन्होंने मुझे आशीर्वाद देते हुए लिखा था, ओह, तुम्हारे जैसा गेरुआ पहने हुए संन्यासी वृंद जो लोग वेदांत का डिम डिम बजाते हैं, वे लोग क्या ही भाग्यवान हैं। उनका वेदांत पढ़ना सार्थक हुआ। ठाकुर उन लोगों को अपनों से और अधिक अपना करे, ऐसी प्रार्थना है।
विगत 1950 ईस्वी से रामकृष्ण संघ के बहुत सन्यासियों के संपर्क में आने का सौभाग्य मुझे हुआ है। उन लोगों के पास से जीवन निर्माण के संबंध में कई संपत्ति पाया हूँ, जो किसी ग्रंथ या शास्त्र में नहीं पाया। भव महाराज वास्तव में घी में तला हुआ, शक्कर के सिरा में डुबाया हुआ संन्यासी थे। एक दिन वेदांत कक्षा में एक ब्रह्मचारी की अनुभूति के विषय में चुनौती करने पर भव महाराज ने दृढ़ स्वर में कहा था, पिछले चालीस वर्षों से क्या केवल घास काटा हूँ? अगले अंक में हम लोग स्वामी सर्वज्ञानंद जी महाराज के बारे में जानेंगे।